ManiMagala इनका सवाल है कि एक बार एक कौवा मुझे बहुत तकलीफ दे रहा था, उसने चोंच मारने का भी प्रयास किया, बहुत चिल्ला रहा था, और फिर तभी हमारे बड़े पापा यानी चाचा जी गुजर गए, इसका टेलीग्राम मिला। तो क्या है, दोनों में कोई लिंक है? अभी कौवे को कैसा पता चलेगा कि आपके घर के कोई व्यक्ति गुजर गई है या फिर गुजरने वाली है? कौवे को ये ज्ञान कहां से प्राप्त होगा? ये ज्ञान किसी को प्राप्त नहीं हो सकता है। कोई मरने वाला है, मर गया है, ये कैसा प्राप्त होगा? इस दुनिया में सब प्राणियों में सबसे ज्यादा प्रगत दिमाग हमको दिया है। ये प्रगत दिमाग वाले को भी नहीं समझ सकता है, तो वो छोटे से दिमाग वाले कौवे को कैसा समझेगा? और ये कोई उसके नेचुरल इंस्टिंक्ट से जुड़ी हुई बात नहीं है। तो ये केवल अंधविश्वास है, केवल संयोग है। हमारे जीवन में कई बार ऐसे अनुभव आते हैं। समझो कौवा चिल्लाने लग गया है, कौवा हमारे नजदीक से गया, उसके पंख हमको लग गए या फिर उसकी चोंच लगते लगते बच गई। ये अनुभव कई बार आ सकते हैं। अभी तो कौवे की संख्या बहुत कम हो गई है, लेकिन मैं जिन दिनों स्कूल में और कॉलेज में पढ़ता था उन दिनों में बहुत कौवे थे और हर जगह कौवे होते थे। और तब प्रथा ऐसी थी कि घर के बाहर बाथरूम होता था, बर्तन मांजने की जगह अलग जगह होती थी, खुले में होती थी। सभी के सभी बर्तन मांजने के लिए वहां रखे जाते थे। इन बर्तनों में कुछ झूठी चीजें रहती थी, झूठन रहती थी। वो खाने के लिए बड़े पैमाने पर कौवे इकट्ठा हो जाते थे। तो ये कौवे कई बार आपके चलते चलते इतने नजदीक से जाएंगे कि आप डर जाएंगे, ऐसा कई बार होता था। तो ये अनुभव जो बार बार हमारे जीवन में आ सकते हैं, जब कभी ऐसी कोई बात होती है उसको हम ध्यान में रखते हैं, जब नहीं होती है उसको नॉर्मल समझकर छोड़ देते हैं। ये हमारी मानसिकता बन चुकी है। इसका इन चीजों से कोई भी संबंध नहीं है। ना हमारी आत्मा होती है, ना आत्मा बाहर जाती है, ना वो कौवे को दिखती है।
ना कौवे को आत्मा की समझ होती है, है ही नहीं तो कहां से दिखेगी उसको। ये केवल अंधविश्वास है। ये अंधविश्वास हमने समझकर छोड़ देने चाहिए। प्राणी शास्त्र का इतना गहरा अध्ययन आजकल होता है। हम नेशनल जियोग्राफिक से लेकर अलग-अलग चैनल्स देखते हैं, हिंदी में भी उसका भाषांतर होता है। इतना सटीक अभ्यास में ये बातें कहीं भी नहीं आई है, नहीं तो उसका हम उपयोग करते हैं। हर हॉस्पिटल में कौवे को बिठा देते, आईसीयू में कौन मरने वाला है कौन नहीं पहले हमको पता चल जाता, तो बाकी के पैसे बच जाते ना। फिर आईसीयू में क्यों मेहनत करते बैठे डॉक्टर के फीस बढ़ाने के लिए। कौवा ही बता देता कि आईसीयू में कौन मरने वाला है कौन नहीं मरने वाला है। इस ढंग से सोच के देखिए, अगर कौवे में एक क्षमता होती है कि उसको पहले से पता चलता है कोई मरने वाला है, तो उस क्षमता का हम फायदा उठाते, हम हर प्राणी का फायदा उठाते। गाय अच्छा दूध देती तो गाय को पालते ही है ना, मुर्गे अंडे देते तो उनको पालते ही है ना, उनका फायदा उठाते ही है ना। तो हम कौवे का भी फायदा उठाते, कौवे को भी पालते इसके लिए स्पेशल। ये तथ्यहीन बातें हैं, केवल अंधविश्वास है, उसको हमने भूल जाना चाहिए। हमको अपने आप को बार-बार समझाना होगा और इन अंधविश्वास के ऊपर हमको उठना होगा।